दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका T for Teacher पर। बहुत सारे व्यूअर्स के मैसेज आ रहे थे कि सर जो मध्यप्रदेश_पुलिस आरक्षक भर्ती 2020 का नोटिफिकेशन आया है, सर इसके संबंध में बताइए हमें कि radio शाखा लेनी चाहिए कि जिला बल लेनी चाहिए कि saf भरनी चाहिए हमें। चूँकि यदि फॉर्म फिल करते समय सबसे पहले अगर चॉइस फिलिंग करवा ली जाती है तो हमें कौन सी ब्रांच सर हमें चुननी चाहिए जो हमारे लिए अच्छी रहेगी। यदि कोई व्यक्ति तैयारी करना चाहता है, आगे police में रह के आगे तैयारी करना चाहता है, फॉर एग्जांपल सब इंस्पेक्टर ही करना चाहे, एम पी पी एस सी या किसी भी अदर डिपार्टमेंट की तैयारी करना चाहता है, पढ़ाई जारी रखना चाहता है, तो उसको कौन सी ब्रांच सर भरनी चाहिए, कौन सी ब्रांच में काम वर्कलोड कम रहता है और पढ़ने का समय मिलता है। आप सब जानते हैं कि हम सुनते हैं कि police वालों के पास खाने का समय नहीं होता, खाना खाने का समय नहीं मिल पाता है, ऐसी उनकी दिनचर्या होती है। तो क्या ये सच है? क्या वाकई उनकी ऐसी दिनचर्या होती है कि उनको खाना खाने का समय नहीं मिल पाता है? तो इन सभी बातों पे आज चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको इसके वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए, आपको बहुत ज़रूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। यदि आप आरक्षक की तैयारी कर रहे हैं, यदि आप मध्यप्रदेश_पुलिस भर्ती आरक्षक 2020 की तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होने वाला है, क्योंकि आपको वीडियो के अंत तक ये पता चल जाएगा कि आपको radio ब्रांच लेनी है या आपको जिला बल लेना है, आपको saf अच्छी रहेगी या आपको अदर देन radio, जो जिसमें जो लिखा है अदर देन radio का मतलब क्या है, इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है। यदि आपने ये वीडियो नहीं देखा है, जिन व्यक्तियों ने यह वीडियो नहीं देखा है वो निश्चित ही गलत करके आएंगे अपना चॉइस फिल, और उनको बाद में इसका बहुत खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले मैं बता दूं कि police का, जैसा कि हम सुनते हैं कि police की दिनचर्या इतनी सख्त होती है, इतनी कठोर होती है कि आपको खाना खाने का समय नहीं मिलता है, तो ऐसा नहीं है। अदर विभाग, अदर डिपार्टमेंट्स, मध्यप्रदेश_पुलिस या कोई भी डिफेंस डिपार्टमेंट के अलावा जो डिपार्टमेंट्स होते हैं उनमें माना 10 से 5 का लिमिटेड टाइम होता है, पर police में 10 से 5 जैसा कुछ नहीं होता है। आपको 10 से 5 के अलावा भी अपनी सर्विस देनी पड़ती है, चाहे वो किसी भी समय में हो सकती है, जैसी आपकी ड्यूटी लगे। पर हाँ, police में भी कुछ ऐसे कोई ऐसी लूप लाइन होती हैं जिनमें 10 से 5 का टाइम होता है, या ऑफिस टाइम कह लीजिए, ऑफिस टाइम की ड्यूटी रहती है। और कुछ ऐसी भी होती है जिनमें 10 से 5 से भी और कम समय में भी आपकी 4 घंटे में भी ड्यूटी हो जाती है। ऐसी ड्यूटीज़ भी आपको मैं आज बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से।
तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ अदर देन radio क्या है। मध्य प्रदेश police आरक्षक भर्ती 2020 अदर देन radio. तो दोस्तों, सबसे पहले आप radio समझिए। अदर देन radio समझने के उसका मतलब यही है कि radio के अलावा। तो radio के अलावा वो, पहले तो radio समझ लीजिए कि radio क्या होता है। तो दोस्तों, आपको मैं बता दूं कि मैं अभी वर्तमान में मध्य प्रदेश police विभाग की radio शाखा में ही पदस्थ हूं। तो radio को मेरे से अच्छे से आपको कोई बता नहीं पाएगा, क्योंकि मैं इसमें तीन, साढ़े तीन साल से सर्विस इसमें मेरी हो चुकी है। मैं radio शाखा में पदस्थ हूँ अशोकनगर ज़िले में। तो radio के कार्य समझ लीजिए। मध्य प्रदेश police radio में आपको संचार व्यवस्था, जिससे police महकमे में संचार व्यवस्था यानी कि आपको थाने की कनेक्टिविटी, एक थाने से दूसरे थाने पे पुलिसकर्मी किस प्रकार से अपने मैसेज का आदान प्रदान करते हैं, किस प्रकार से कोई वरिष्ठ अधिकारियों के दिशा निर्देश किस तरह से सभी थानों को दिए जाते हैं, तो उस संचार व्यवस्था को दुरुस्त करने और नियंत्रित व रख रखाव करने की जिम्मेदारी पूरी radio कार्यालय की, radio विभाग की होती है। इसके साथ ही दोस्तों, मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि radio शाखा इसके अलावा डायल हंड्रेड और सीसीटीवी प्रोजेक्ट भी देख रहा है। आपने देखा होगा जगह जगह चौराहों पर, जो बड़ी जिला लेवल पे, जिला मुख्यालय पे जगह जगह चौराहों पर सीसीटीवी कैमरे लगे हैं। तो सीसीटीवी कैमरा जो लगे हैं वो radio शाखा के नियंत्रण में ही है। और डायल हंड्रेड गाड़ियाँ जो हम देखते हैं सौ नंबर, वह भी radio शाखा के माध्यम से ही नियंत्रित होती है। उसमें ड्यूटी करने वाला स्टाफ जिला बल का होता है, पर पूरी जो नियंत्रण जो है, नियंत्रण कक्ष व नियंत्रण कार्य पूरा radio शाखा देखती है। सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि radio हो, जिला बल हो, saf हो, कोई भी शाखा हो police की, सभी का वेतनमान समान होता है। वेतनमान में किसी प्रकार का कोई अंतर, कोई भेदभाव नहीं है। साथ ही साथ वर्दी, यूनिफॉर्म, ड्रेस कोड, दोस्तों सभी की वर्दी सेम रहती है। saf की वर्दी जिला बल से थोड़ी सी भिन्न होती है। वो कैसे होती है, उसमें एक यहाँ पे बैच आपका मध्य प्रदेश police की जगह वहाँ पे आपका मध्य प्रदेश सशस्त्र बल रहेगा और विशेष सशस्त्र बल रहेगा, और बाकी radio और अन्य डिपार्टमेंट, अन्य शाखाओं की सेम जिला बल जैसी होती है। नीली डोरी रहती है, saf में पीली डोरी रहती है। तो आपको थोड़ा सा मैं फ़ोटोज़ बता दूंगा आगे। तो बात हो गई वर्दी की और वेतन की, तो दोनों की समान रहते हैं। trending अलग अलग होती है।
radio
शाखा में कुल बारह महीने की ट्रेनिंग होती है, जिसमें से तीन महीने की ट्रेनिंग आपकी इंदौर में होती है आर ए पी टी सी में। जो जो शारीरिक प्रशिक्षण होता है, जिसमें दौड़ धूप, पीटी ड्रिल, फायरिंग वगैरह सिखाई जाती है। बाकी नौ महीने का टेक्निकल ट्रेनिंग होता है, जो कि P R T S police radio training school Indore में होता है। तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पर आपको टेक्निकल ट्रेनिंग दी जाती है। radio इक्विपमेंट जो आप देखते हैं कि police police जवान जो कमर में जो radio सेट लगाए रखते हैं उसको बोलते हैं मैन पैक सेट, जिसे अपन आम भाषा में वॉकी टॉकी भी कहते हैं कुछ लोग। वॉकी टॉकी कहना गलत है, उसे बोलते हैं मैन पैक सेट। तो मैन पैक सेट कैसे काम करता है, उसका सुधार करना, उसमें उसको सुधारना अगर बिगड़ जाए तो उसको कैसे मतलब उसको ऑपरेट करना वगैरह सब चीज़ें सिखाई जाती हैं उसमें। इसके अलावा अपने टावर का मेंटेनेंस जो आप देखते हैं थानों पर टावर लगे रहते हैं, भाई कम्युनिकेशन किस तरह से टावर के माध्यम से ही तो होगा, तो टावर का मेंटेनेंस वगैरह ये सब कार्य radio शाखा के अंदर सिखाए जाते हैं और इसी की ट्रेनिंग अपनी नौ महीने की दी जाती है। काम यही काम है, radio सेट जो रहते हैं, सेट्स का रख रखाव करना, वितरण करना, नियंत्रण में रखना उनको और उनको सुधारना और वितरित करना जिला बल में। इसके अलावा सरकारी जो शासकीय सिम होती हैं, जिसे सी ओ जी सिम कहते हैं, उनका रख रखाव करना, वितरण करना और टावर मेंटेनेंस वगैरह और ये सब जो डी एस आर जो जाती हैं उनका डायल हंड्रेड गाड़ी और सी सी टी वी प्रोजेक्ट की निगरानी करना, ये मुख्यतः जिला radio शाखा के कार्य हैं। जिला बल के क्या कार्य हैं, जो हम police देखते हैं जो गश्त करती है, मुजरिम को पकड़ती है, एफ I R लिखती है, थानों पे जो काम करते हैं वो सब जिला बल वाले हैं। एस एफ के क्या कार्य हैं, जब कोई दंगा होता है, जब कोई बड़ी ड्यूटी होती है, कोई वी I P आता है, तो पीली डोरी में जो आप देखते होंगे जवान police के जो हथियारबंद police जो हथियारों से लैस होते हैं, वह saf है। वो कभी कभार उनकी ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा नॉर्मल डे में वो अपने बैरक में या अपने यूनिट में छोट काम करते हैं, रहते हैं, अपनी ड्यूटी करते हैं। इसके अलावा गनर जो देखते हैं अपन वी I Ps के गनर, कलेक्टर, एसडीएम, तहसीलदार, एसपी, एडिशनल एसपी, कोई मंत्री, नेता, विधायक, यानी वीआईपी पर्सन के जो गनर होते हैं वो saf से ही लिए जाते हैं। saf का फुल फॉर्म होता है स्पेशल आर्म्ड फोर्स, यानी विशेष सशस्त्र बल। तो दोस्तों ये सबके कार्य बता दिए मैंने आपको। अब सबसे अच्छी ब्रांच कौन सी है जिसमें आपको समय भरपूर मिले, आप आगे तैयारी कर पाएँ और अपना और बड़े पद पे आप पहुँचें, तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि radio शाखा जो है वो बिल्कुल आप समझ लीजिए कि बाबू है एक तरह से। बाबू नहीं है पर बाबू जैसा है।
आठ घंटे की ड्यूटी रहती है, चाहे सुबह से दोपहर तक रहे, चाहे दोपहर से शाम तक रहे, चाहे शाम से सुबह तक रहे, आठ घंटे की ड्यूटी रहेगी। आठ घंटे की ड्यूटी के बाद आपको कोई छेड़ छेड़ने वाला नहीं है, आपको कोई परेशान करने वाला नहीं है, आपको कोई कहीं नहीं बुलाएगा। आपकी आठ घंटे की ड्यूटी आपको बिल्कुल एक जगह बैठ के करनी है, आप वहाँ से हट नहीं सकते। यदि आप पर आपको सेट पे बिठा दिया कि आप सेट पर पॉइंट सुनिए और आपके पॉइंट डिलीवर कीजिए, तो बस आप सेट पे बंध गए हैं, आठ घंटे आप वहाँ से उठ नहीं सकते हैं। तो पर आठ घंटे की ड्यूटी करने के बाद फिर आपको कोई परेशान नहीं करेगा आपकी अगली ड्यूटी तक। तो कह सकते हैं कि बाकी टाइम में आप पढ़ लीजिए, बाकी सेट पर भी बैठने के साथ साथ इतने पॉइंट्स नहीं आते, वहाँ भी आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आपको चौकन्ना रहना पड़ेगा। यदि कोई पॉइंट आ जाता है, कोई ज़रूरी पॉइंट वरिष्ठ अधिकारी ने दिया और आपने उसको मिस कर दिया, सो मिस कर दिया तो सज़ा भी है, आपको सज़ा भी मिलेगी। आप अच्छा काम करेंगे तो आपको इनाम भी मिलेगा। तो ये तो radio शाखा की बात हो गई। वैसे अधिकतर दोस्तों मैं आपको एक अंदर की बात बता दूं, चूँकि मैं radio शाखा से हूं तो मैं आपको एक बहुत आपके काम की बात बता दूं कि अधिकतर सब इंस्पेक्टर के सिलेक्शन radio कांस्टेबल ही ले जाते हैं, या फिर उसके दूसरे नंबर पे एस एफ वाले ले जाते हैं। जिला बल से बहुत कम देखने को मिलते हैं क्योंकि जिला बल में बहुत काम है। दूसरी बात, काम के अलावा जिला बल में आ, कुछ दिनचर्या ऐसी रहती है कि टाइम शेड्यूल फिक्स नहीं रहता। ड्यूटी फिक्स होने के बाद भी असमय फ़ोन आ जाते हैं और ड्यूटी करते करते भी कुछ ऐसे काम होते हैं जो ड्यूटी ख़त्म होने के बाद भी जारी रखने पड़ते हैं। तो जिला बल में जाने के बाद आदमी फिर अपनी मेंटेलिटी चेंज कर लेता है, पढ़ाई के प्रति रुख कम हो जाता है ऑटोमेटिकली, तो इसलिए भी जिला बल से सिलेक्शन कम होते हैं। saf से क्यों दूसरे नंबर पर सिलेक्शन ज़्यादा होते हैं? क्योंकि saf में मैंने आपको बताया कि saf में काम कुछ ऐसे रहते हैं कि हथियारबंद police है, जब कोई वीआईपी ड्यूटी होगी, कोई एली ड्यूटी होगी, या फिर कोई दंगा वगैरह कोई ऐसी स्थिति बनेगी तभी बुलाएंगे। इसके अलावा वह अपने यूनिट में, अपनी बैरक में, अपने जगह पे रहते ही हैं, तो वहाँ इतना कोई काम नहीं होता है, वहाँ वो आराम से पढ़ सकते हैं, उनकी ड्यूटी भी फिक्स ही होती है। तो इसलिए भी saf से सिलेक्शन होते हैं। radio से ज़्यादा क्यों होते हैं? क्योंकि radio में मैं आपको बता दूं कि radio शाखा चूज़ करेंगे आप तो ज़रूरी नहीं कि आपको radio मिल ही जाना है, क्योंकि radio मेरिट के हिसाब से मिलता है। अभी पिछली दो जो भर्ती का रिकॉर्ड है तो radio यदि आपका कट ऑफ सिक्सटी फाइव जाएगा तो आपको सेवेंटी फाइव प्लस ही radio मिलेगा, और अगर आपका कट ऑफ सेवेंटी जाएगा तो एट्टी के आसपास आपको radio मिल पाएगा।
तो ऐसा भी है। बाकी ब्रांच सभी अच्छी हैं, बुरी ब्रांच कोई नहीं है, police की नौकरी है सब। तो दोस्तों, आपने इस वीडियो के माध्यम से जाना कि radio, एसएफ और जिला बल के क्या कार्य हैं, कौन सी ब्रांच आपको भरनी चाहिए, कौन सी ब्रांच में रहकर आप आगे पढ़ाई को जारी रख पाएंगे। तो दोस्तों, आपके लिए एक और गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ ये है कि मैं आपको तैयारी करवाऊंगा मध्यप्रदेश_पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा की, जिसमें आपको बताऊंगा कि आप कैसे सिलेक्शन ले सकते हैं। संपूर्ण स्ट्रेटजी, संपूर्ण पाठ्यक्रम के हिसाब से आपको पढ़ाई कराई जाएगी। जल्दी ही वीडियो सीरीज़ में लेके आ रहा हूँ आपको, कुछ ही दिनों के अंदर आपको इवन नोटिफिकेशन आने से पहले मैं आपकी वीडियो सीरीज़ शुरू कर दूंगा, जिसमें आपको प्रतिदिन एक वीडियो के माध्यम से संपूर्ण पाठ्यक्रम अनुसार पढ़ाई करवाई जाएगी। तो दोस्तों, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, मैं आपको बताने वाला था कि चार घंटे में भी आप अपनी ड्यूटी पूरी कर सकते हैं। कई पोल लूप लाइन ऐसी होती हैं जहाँ पे चार घंटे में भी आप अपनी ड्यूटी को पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों, विभाग के अंदर की बातें जो आपको कोई और नहीं बताएगा, वो आपको समय समय पर वीडियोस के माध्यम से मेरे द्वारा आपको बताई जाएंगी। आप अपने मन मर्जी के मुताबिक आप अपना चॉइस कर लें, जो आपको ब्रांच लेनी है आप भर सकते हैं, आप इसके लिए पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप जो भी आपके मन में प्रश्न है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको अगर वाकई गंभीरता के साथ पढ़ाई करनी है और सिलेक्शन लेना है, वर्दी लेनी है, मेरा रुतबा, मेरा जुनून था वर्दी लेने का, तो मैंने जिस स्ट्रेटजी के साथ पढ़ाई की दोस्तों आप भी करिए। और आप स्वागत है आपका radio ब्रांच में। मैं चाहता हूं आप अच्छे नंबरों से पास हों और मेरिट में आपका स्थान लगे और radio सिलेक्शन ज़रूर हो आपका। तो स्वागत है आपका radio ब्रांच में, आइए मेरे साथ तैयारी कीजिए, आपको सिलेक्शन दिलाने का पूरा पूरा मैं वादा करता हूँ। धन्यवाद।